हेलो बच्चो तो आप सबका स्वागत है DPP discussion classes में तो इसका orientation class में लेने जा रहा हूं और उसके बारे में ये program क्या है ये बहुत बताने जा रहा हूं तो देखें जो भी जई और नीट के experience हैं उनको मैं बदा दूँ कि तैयारी के दो दो मुखे चलन होते हैं एक होता है theory classes और दूसा होता है question solving and discussion तो देखें theory classes के लिए YouTube पर बहुत सारे videos हैं हमारे भी videos पड़े हुए हैं लेकिन उससे ज़्यादा जोड़ी चीज़ी है कि बच्चे question की practice करें तो जो बच्चे के part होता है कि बच्चे का part होता है कि question solve करें और teacher उस questions में जो doubt हो उसको दूर करें discussion करें तो सबसे important part वैसे इसमें बच्चे का है कि बच्चा मेहनत कर रहा है तो ही वो discussion में सही तरीके से participate कर पाएगा तो यहाँ पे हमने जो पहल की है यह है कि हम जो quota का module है जो quota का culture है उस quota के culture को अब आप सभी लोगों के लिए live लेके आए कोटा के culture में जो सबसे important part होता था वो होता था कि quota का module जिसमें DPP और sheet हुआ करती थी और sheet और DPP का discussion जो है most important part तयारी यानि इसमें एक simple culture follow किया जाता है कोटा में कि theory पढ़ाने के बाद teacher respective subject में homework देता है DPP allotment करता है और DPP का discussion next class में किया जाता है अब यहां पे जो बच्चा sincere होगा regular होगा वो DPP घर पे जाके solve करेगा और अगले दिन आके वो question पूछेगा हम चाहते हैं कि same culture अब live भी follow किया जाए और कोटा के module का discussion live किया जाए तो हमने जो class यहां से start की है इस class में join करने से पहले मैं आपको बता दू कि आपको करना क्या है तो इस class में जो भी DPP हम discuss करने वाले हैं वो पहले से ही आपको वीडियो के साथ जो वीडियो का heading होगा उसमें लिखा रहेगा कि topic number and DPP number will be mentioned तो आपको करना क्या है उस topic का जितना भी related theory content है वो आपको करना है कहीं से भी कर रहे हो आप किसी भी portal से कर रहे हो चाहे offline कर रहे हो या online कर दो पहला काम है theory part को finish करना और दूसरा काम है आपका कि जो DPP है वो quota module की DPP आपको हमारे mobile app Nucleon quota से download करनी है जो कि free है सब बच्चों के लिए आप DPP download करेंगे उस DPP का print लेंगे और print लेके एक fair copy बनाके उस DPP का solution start कर देंगे तो जो भी DPP आपको मिली है आप उस DPP को घर पर solve करेंगे और उसके बाद वो class जब भी हम ले रहे है live तो आप उस class को attend करके जो भी question आपके आपसे नहीं हुए है या जिनमें आपको ज़्यादा दिक्कत आईए doubt है तो आप उस question को सीधा हमारे expert से पूर सकते हैं तो quota के जो IT expert है वो इस program को start कर रहे हैं और यह सभी बच्चों के लिए बहुत फायदेमन चीज होने वाली है discussion is more important part तो आपको discussion को avoid नहीं करना है ऐसा ना हो कि आपके अबल theory lectures में ही उलजे रहे तो question solve करना चालू कीजिए जितना ज्यादा question solve करेंगे उतना ही ज्यादा आपका confidence बढ़ने वाला है तो इस प्रोग्राम में participate कीजिए पूरी regularity के साथ कीजिए हम बिल्कुल जो question आप बोलेंगे वो question आपको solve करके यह बताएंगे लेकिन जैसा मैंने बता दिया है उसके पहले आपको DPP solve करनी है theory part finish करना है तो मैं सभी बच्चों को all the best बोलूँगा और इस program के तुरू में चाहूँगा कि सब बच्चे फायदा उठाएं और अपने exam में जो है वो अच्छे नमरों को सुनिश्चित करें